हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं सभी की फेवरेट रेसिपी शेयर कर रही हूँ, मैंगो मस्तानी। ये पूना की खास फेमस रेसिपी है। ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है और सभी को बहुत पसंद आती है। इस मौसम में बाज़ार में तरह तरह के आम आते हैं, सभी को ठंडा ठंडा पीने का और खाने का मन होता है। तो आइए मैंगो मस्तानी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने दो आम लिए हैं, कुछ बादाम लिए हैं, कुछ काजू लिए हैं, कुछ पिस्ता कतरन लिए है और थोड़े से चिया सीड्स लिए हैं और कुछ चीनी ली है और 400 ml दूध लिया है। अब हम आमों को छील लेंगे। एक आम को छीलकर तो हम बारीक बारीक काट लेंगे और एक आम को छीलकर हम मोटा मोटा काट लेंगे। मैंने एक आम को छील लिया है। इसे इस तरह से काट कर, छोटा छोटा काट कर बाउल में रख लेंगे। आम को काट लिया है और बाउल में रख लिया है। इसे हम साइड में रख देंगे। अब दूसरा आम लेंगे, उसको भी हम छील कर तैयार करेंगे। इसे भी हमने छील लिया है। अब हम इसे भी काट लेंगे। मिक्सर जार ले लिया है। इस आम को डायरेक्ट मोटा मोटा काट कर जार में ही डाल देंगे। हमने आम के सारे पल्प को जार में डाल दिया है। अब इसमें हम चीनी भी डाल देंगे, तीन चम्मच। आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। और साथ ही इसमें एक कप दूध डाल देंगे। मैंगो मस्तानी के लिए हमें गाढ़ा मैंगो शेक चाहिए और हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। सबसे पहले काजू को काटेंगे। एक काजू के तीन से चार टुकड़े कर लेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। काजू को हमने काट लिया है। अब हम बादाम को भी काट लेंगे। एक बादाम के तीन से चार टुकड़े करेंगे। इसको भी ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। इनको भी हमने काट लिया है। और मैंने यहाँ पर चिया सीड्स लिए हैं, ये दो चम्मच हैं। इनको मैंने पानी में आधा घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती हैं वेट लॉस करने में। अब हम मैंगो मस्तानी बड़े वाले कपों में बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले कप के अंदर बारीक कटे हुए आम डाल देंगे और अब हम एक बड़ा चम्मच रोज़ सिरप डालेंगे और ऊपर से कुछ सूखे मेवे डाल देंगे और कुछ Tuti fruity डाल देंगे और आधा कप तैयार मैंगो शेक भी डाल देंगे। और अब हम इसके ऊपर डाल देंगे एक स्कूप वनीला आइसक्रीम और इसके ऊपर थोड़े से चिया सीड्स भी डाल देंगे और फिर से मैंगो शेक डाल देंगे। और अब फिर से आम के टुकड़े डाल देंगे और अब फिर से एक चम्मच रोज़ सिरप डालेंगे और थोड़े से काजू, बादाम और पिस्ता भी डाल देंगे। थोड़ी सी चिया सीड्स भी डाल देंगे और अब आइसक्रीम डाल देंगे। चम्मच भरकर आइसक्रीम और डाल देंगे।
और ऊपर से सजाएंगे किनारों पर आम के टुकड़े। आम के टुकड़ों को चारों तरफ कप के किनारों पर लगा देंगे। अब आइसक्रीम के ऊपर बादाम, काजू और पिस्ता कतरन को भी डाल देंगे और सजा देंगे। अब ऊपर से डाल देंगे और थोड़े से चिया सीड्स भी डाल देंगे। ठंडी ठंडी मैंगो मस्तानी है। मैंगो मस्तानी को आप अपने अनुसार किसी भी फ्लेवर में या सिरप डालकर तैयार कर सकते हो। बहुत ही अच्छी लगती है। मैंगो मस्तानी बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मैंगो मस्तानी बनी है। आप इसे बनाकर किसी भी पार्टी में सर्व कर सकते हो या जब भी आपका कुछ खास खाने का या पीने का मन हो, मैंगो मस्तानी बना सकते हो। बातों बातों में ही हमने दूसरा कप भी तैयार कर लिया है। मैंगो मस्तानी को खा भी सकते हो और मैंगो मस्तानी को पिया भी जाता है। इसको सर्व करते समय चम्मच और स्ट्रॉ दोनों ही लगाकर सर्व कीजिएगा। इतने सामान से चार से पाँच लोगों के लिए मैंगो मस्तानी बन जाती है। तो दोस्तों, आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ एक नई रेसिपी के वीडियो के साथ। धन्यवाद।